और ड्रोन के मलबे को लेकर अमेरिका का बड़ा बयान सामने आया है जिसमें इसने काया कि गलत हातों में नहीं जाने देना चाहते मलबा मलबा बरामत करने की कोशिश लगातार चारी है दुनिया के दो टाकत पर देश अमेरिका और रूस आमने सामने हैं युक्रेन से युद्र का आगाज होने के साथी महाशक्ती की दखल पुतिन की आँखों में खटक रही है। अब काले सागर में अमेरिकी किलर ड्रोन MQ-9 और रूस के सुखोई 27 की टकर ने इस आग को और ज्यादा भड़का दिया। अब युएस ने बड़ा बयान दिया है कहा कि ड्रोन के मलबे को घलत हातों में नहीं जाने दिया जाएगा। ऐसे में मलबा बरामत करने की कोशिश लगातार जारी है। बताते हैं रश्या अमेरिका की टकर से क्यों मंडराने लगा है वर्ल्ड वॉर का डर। एक और अमेरिका का दावाए कि ये रूसी शड़ी अंतर है। वहीं रूस ने से अमेरिका का जूटा आरोब बताया। उदर अमेरिका के मताबिक रूसी विमान ने ड्रोन को टकर मारी। और देखिए एक और बड़ी खबर है ब्लैक सी में खुल सकता है नया वार फ्रेंट ब्लैक सी में नेटो बढ़ा सकता है अपनी मौजूदगी अमेरिकी सेना के पूर्व जनरल मार्क हटलिंग का ये बड़ा भयान हमारे सामने अमेरिकी ड्रोन मार गिराये जाने के बाद अक्शन में है नेटो एक और दुनिया रूस युक्रेंट की जंग का खामियाजा भुकत रही है पर अब तक युक्रेंटी फॉज को मदद देने वाले महाशक्ति अमेरिका और युक्रेंट के बीच नया वार फ्रेंट खुलता दिख रहा है माना जा रहा है कि जिस तरह के हालात है उनमें ब्लाक सी में जंगी खमासांग शुरू हो सकता है यहां नेटो की मौजूद्गी बढ़ सकती है क्योंकि अमेरिकी ड्रोन मार गिराय जाने के बाद नेटो पूरे आक्शन में है यह दावा किसी और ने नहीं बलकि अमेरिकी सेना के पूर्व जनरल मार खाटलिंग ने किया बताते हैं यूएस डोन फायर और वर्ल्ड वार का कैसे ट्रुईगर दबा ब्लाक सी में नेटो मौजूद्गी बढ़ा सकता है रूस को जवाब देने के लिए नेटो देश सामने आ सकते हैं नेटो सेनिको की तादाद भी बढ़ाई जा सकती है बलाक सी के ओपर फाइटर जेट्स की ओडान तेज हो सकती है कुछी घंटे में हथियारों का जखीरा भी बढ़ सकता है अमेरिकी सेना के पूर्व जेनरल मांख हटलिंग की तरफ से दिये गए बयान के तहट यूएस ड्रोन मार गिराए जाने के बाद बड़ा फैसला भी संभव है रूसी पाइलेट्स ने बड़ी गलती की है ये कहना है मांख हटलिंग का रूस यूकरेन युद के बीच रूस की बहुत बड़ी धंकी सामने आई है पूसाइडन अंडर वॉटर मिसाइल का इस्तेमाल कर सकता है रूस रिटन के खिलाब पूसाइडन का इस्तेमाल करेगा रूस ऐसी जानकारी मिल रही है रुटायर रूसी जनरल येवगेनी बुजिन्सकी ने किया है ये बड़ा दावा, अगर नेटों की से ना युक्रेन में आती है तो रूस पुसाइडन का इस्तिमाल करें, ये कहना है जनरल येवगेनी का रूस युक्रेन के जंगी मैदान में घातक हतियारों की जोर आजमाईश होती रही, अब इस यूद में नए विनाशक की एंट्री हो चुकी है, नाम है पुसाइडन, इस अंडर वाटर मिसाइल के निशाने पर कोई और नहीं बलकि युक्रेनी मददगार ब्रिटन हो सकता है इसकी वज़े है रशिया के रिटार जनरल येवगेनी बुसिंसकी की ओर से किया गया धमकी भरा दावा, उन्होंने काया कि पुतिन की पल्टन ब्रिटन के खिलाफ पुसाइडन का इस्तमाल कर सकती है, ऐसा विस फोटक कदम तब उठाय जा सकता है जब नाटो की सेना यू रूस ब्रिटन पर बड़ा एक्शन ले, रूस अपने नुकलियर अंडर वाटर मिसाइल पुसाइडन से हमला करे, पुसाइडन के इस्तमाल से ऐसी तबाही आएगी जिसकी ब्रिटन ने कल पना भी नहीं की होगी, ब्रिटन के खिलाफ सर्माट टू नुकलियर मिसाइल का इस्तमाल करे योक्रेन को मिल रहे ब्रिटेन के समर्थन को रोखने का यही तरीका है अगर ऐसा है तो आप अपने साबूनों को एक करोड फ्रिडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं अपने साबून को चाले के दो तरीका हैं